नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है नॉलेज फैक्ट्स में। आज हम खोजेंगे भारत के एक शानदार प्रदेश jammu kashmir को और देखेंगे इसकी भौगोलिक स्थिति, समृद्ध इतिहास, लुभावनी प्राकृतिक सुंदरता, अनूठी संस्कृति, कश्मीर की राजनीति और पर्यटन स्थल के बारे में जानेंगे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। कश्मीर की भौगोलिक स्थिति। jammu kashmir भारत के उत्तर में स्थित है और यहाँ की प्रकृति ने हमें हर रूप में प्रभावित किया है। हिमालय की ऊंचाइयों से लेकर डल झील की शांति तक ये एक अनोखा अनुभव है। jammu और कश्मीर हिमालय पर्वत श्रृंखला के सबसे ऊंचे हिस्सों में बसा है। ये अपनी प्राकृतिक सुंदरता और संसाधनों के लिए जाना जाता है। jammu और कश्मीर Ladakh के साथ मिलकर अपनी विशिष्ट संस्कृति के लिए भी जाना जाता है। यहाँ स्थित वैष्णो देवी और अमरनाथ की गुफाएं हिंदुओं के अत्यंत महत्वपूर्ण तीर्थ का केंद्र रही हैं। jammu और कश्मीर को धरती का स्वर्ग कहा जाता है। यहाँ की सुरम्य घाटी बर्फ से ढके पहाड़ों, लिंडन, अखरोट और विलो पेड़ों और उग्र नदी किशन गंगा से ढके घास के मैदानों से घिरी हुई है। यहाँ के टॉप दर्शनीय स्थल पीर बाबा तीर्थ और हब्बा खातून पीक हैं। यहाँ आकर टूरिस्ट ट्रेकिंग, ट्राउट फिशिंग और माउंटेन क्लाइंबिंग कर सकते हैं। jammu और कश्मीर की राजधानी srinagar झेलम नदी के तट पर स्थित है। यहाँ का मुख्य आकर्षण डल झील है, जिसे शहर का रत्न कहा जाता है। ये स्थान kashmiri आभूषणों और अपनी संस्कृति के लिए भी फेमस है। अब जानेंगे jammu और कश्मीर का इतिहास। 1846 से 1947 तक ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश राज के नियंत्रण में यह एक रियासत थी। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के बाद रियासत का निर्माण हुआ। jammu और कश्मीर के महाराजा हरि सिंह डोगरा ने भारत के राजनीतिक विभाजन के दौरान भारत में शामिल होने का निर्णय टाल दिया। हालांकि 26 अक्टूबर 1947 को महाराजा ने औपचारिक रूप से 1947-48 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान सैन्य समर्थन के बदले में विलय के साधन पर हस्ताक्षर करके भारत में प्रवेश किया। इस तरह jammu kashmir भारत का अंग बना। अनुच्छेद 317 जिसने jammu और कश्मीर को विशिष्ट दर्जा दिया, एक अलग संविधान, एक राज्य ध्वज और प्रशासनिक अधिकार प्रदान किया गया। jammu और कश्मीर 5 अगस्त 2019 तक भारत का एक राज्य था। jammu और कश्मीर के इतिहास में 6 अगस्त 2019 को एक नया अध्याय लिखा गया, जब भारत सरकार ने अनुच्छेद 317 को हटा दिया। इसने jammu और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम को भी मंजूरी दी, जिसने पश्चिम में jammu और कश्मीर और पूर्व में Ladakh को दो केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में स्थापित किया। अब बात करेंगे jammu kashmir की संस्कृति और त्योहार के बारे में। jammu kashmir में संगीत को सूफियाना कलाम कहा जाता है। इस्लाम के आगमन के बाद kashmiri संगीत ईरानी संगीत से प्रभावित हुआ। कश्मीर में इस्तेमाल होने वाले संगीत वाद्य यंत्र का आविष्कार ईरान में किया गया था। अन्य वाद्य यंत्रों में नागरा, डुकरा और सितार शामिल हैं। रबाब कश्मीर का लोकप्रिय लोक संगीत है। jammu घाटी के डोगरा पहाड़ी क्षेत्र में गीतरू उत्सव ग्रामीण शादियों और अन्य सामाजिक त्योहारों के समय किया जाता है। रूफ भी एक पारंपरिक नृत्य है जो कश्मीर क्षेत्र की महिलाओं द्वारा किया जाता है। मुख्य रूप से रमजान और ईद के दौरान रूफ का प्रदर्शन किया जाता है।
बाहू मेला jammu में बाहू किले में काली मंदिर के परिसर में मनाया जाने वाला एक महत्वपूर्ण त्योहार बाहू मेला है। इसके अलावा jammu घाटी के पुरमंडल शहर में भगवान शिव और देवी पार्वती के विवाह के अवसर को दर्शाने के लिए फरवरी या मार्च के महीने में पुरमंडल मेला मनाया जाता है। भाषा kashmiri भाषा पहले शारदा लिपि में लिखी जाती थी। kashmiri भाषा एक भारतीय आर्य इंडो आर्यन भाषा है जो कश्मीर घाटी तथा चेनाब घाटी में बोली जाती है। ये कश्मीर क्षेत्र के लगभग सात मिलियन कश्मीरियों द्वारा बोली जाती है। साहित्य jammu kashmir ने भारतीय साहित्य में एक बहुमूल्य योगदान दिया है। कल्हण और बिल्हण को उनके लेखन और ऐतिहासिक कार्यों के लिए याद किया जाता है। कल्हण ने राजतरंगिणी लिखी थी, जो न केवल कश्मीर के इतिहास पर बल्कि भारत के इतिहास पर भी प्रकाश डालती है। बिल्हण के विक्रमांक देवचरित का संबंध दक्षिण भारत के इतिहास से है। चरक द्वारा चिकित्सा का अध्ययन किया अभिनव गुप्त साहित्यिक आलोचना के लिए जाने जाते हैं। इसी तरह मानखा, मातृगुप्त, शिलहन, झालाना, शिवस्वामिन और सोमदेव प्रख्यात kashmiri लेखक थे। jammu और कश्मीर की राजनीति कुछ समस्याओं से जुड़ी है। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त की 2008 की रिपोर्ट के मुताबिक jammu और कश्मीर भारत का एकमात्र आंशिक रूप से स्वतंत्र राज्य था। अब यह एक राज्य के बजाय केंद्र शासित प्रदेश है। भारतीय सेना की मौजूदगी एक मुद्दा रही है और क्षेत्र की राजनीति को प्रभावित करती है। कश्मीर संघर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन के बाद शुरू हुआ। भारत और पाकिस्तान दोनों ने jammu और कश्मीर की पूर्व रियासत की संपूर्णता पर दावा किया। यह उस क्षेत्र का विवाद है जो भारत और पाकिस्तान के बीच तीन युद्धों और कई अन्य सशस्त्र झड़पों में बदल गया। युद्ध के अनिर्णायक परिणाम अभी भी दोनों देशों के भू राजनीति को प्रभावित करता है। jammu और कश्मीर तीन हिस्सों में बटा हुआ है, jammu, कश्मीर घाटी और Ladakh. भारत इस क्षेत्र के लगभग 45% भूभाग को नियंत्रित करता है, जिसमें jammu, कश्मीर घाटी, Ladakh का अधिकांश भाग, सियाचिन ग्लेशियर और इसकी 70% आबादी शामिल है। पाकिस्तान लगभग 35% भूमि क्षेत्र को नियंत्रित करता है, जिसमें पाक अधिकृत jammu kashmir और गिलगित बल्तिस्तान शामिल हैं, और चीन का 20% भूमि क्षेत्र पर कब्जा है, जिसमें अक्साई चिन क्षेत्र, ज्यादातर निर्जन ट्रांस काराकोरम ट्रैक्ट और डेम चौक सेक्टर का हिस्सा शामिल है। ऐतिहासिक और पर्यटन स्थल गुलमर्ग। गुलमर्ग समुद्र तल से 2730 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और भारतीय केंद्र शासित प्रदेश jammu और कश्मीर के बारामूला जिले में एक अधिसूचित क्षेत्र समिति है। बर्फ से ढके पहाड़, हरियाली, झीलें, देवदार और देवदार के जंगल और विभिन्न प्रकार के फूल। यहाँ गुलमर्ग वन्यजीव अभयारण्य के पास में पश्चिमी हिमालय की पीर पंजाल रेंज की एक घाटी भी स्थित है। डल झील jammu kashmir की राजधानी srinagar में डल झील स्थित है। डल झील कश्मीर की सबसे खूबसूरत जगहों में शुमार है। डल झील की खूबसूरती के कारण इसे कश्मीर का गहना भी कहा जाता है। डल झील तीनों दिशाओं से पहाड़ी से घिरी हुई, यहाँ पर शिकारा राइड सर्वाधिक प्रसिद्ध है। साथ ही डल झील में आपको फ्लोटिंग मार्केट, तैरता हुआ बाजार देखने को मिलता है, जो कि डल झील की सुंदरता को और अधिक रमणीय बना देता है। शिकारा के माध्यम से आप नेहरू पार्क, चार चिना जैसी मशहूर जगहों पर घूम सकते हैं और शिकारा का आनंद लेते हुए फ्लोटिंग मार्केट से शॉपिंग कर सकते हैं।
सोनमर्ग। सोनमर्ग को मिड ऑफ गोल्ड के नाम से जाना जाता है। यहाँ की सुनहरी वादियां पर्यटकों के मन को लुभा लेती हैं। सोनमर्ग गांदरबल जिले में स्थित है, जो कि सभी पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बना रहता है। यहाँ पर पर्यटक बोटिंग, फिशिंग जैसे साहसिक क्रिया में भाग लेते हैं और प्रकृति की गोद का आनंद लेते हैं। ऊधमपुर। ऊधमपुर को राजा ऊधम सिंह ने बसाया था। ये स्थान अपने यूकेलिप्टस के पेड़ों के लिए बेहद प्रसिद्ध है। यहाँ घूमने के लिए प्रसिद्ध स्थान रामनगर का किला, पिंगला मंदिर, त्रिमाची मंदिर, मोगरी गुफा, शिव महादेव का मंदिर है। इस स्थान का महत्व महाभारत काल के समय से माना जाता है। यहाँ पर पर्यटक धार्मिक स्थलों के दर्शन हेतु आते हैं। अमरनाथ। अमरनाथ को बर्फानी महाराज के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर 160 फीट लंबा, 200 फीट चौड़ा प्राकृतिक श्वेत शिवलिंग स्थित है। माना जाता है कि अमरनाथ गुफा में भगवान शिव साक्षात रूप में विराजमान होते हैं। पर्यटक यहाँ पर अद्भुत श्वेत शिवलिंग के दर्शन करने आते हैं। अमरनाथ की यात्रा पहलगांव से शुरू होती है। वैष्णो देवी। वैष्णो देवी धाम jammu kashmir में कटरा से तेरह किलोमीटर की दूरी पर धार्मिक तीर्थ स्थल है। यहाँ पर सभी श्रद्धालु दुर्गा माता के दर्शन हेतु आते हैं। साथ ही प्रकृति प्रेमी भी इस धाम में खींचे चले आते हैं। यहाँ पर पैदल यात्रा भी की जा सकती है और बुजुर्गों के लिए पालकी व खच्चर जैसी सुविधाएं उपस्थित हैं। नवरात्रों में यहाँ अक्सर भीड़ देखी जाती है। यदि आप बर्फ के शौकीन हैं तो दिसंबर जनवरी में आप माता वैष्णो देवी के दर्शन कर सकते हैं। उस समय यहाँ पर बर्फ पड़ने के कारण दृश्य और अधिक मनोहारी लगता है। शिवखोड़ी। शिवखोड़ी jammu kashmir में गुफाओं के लिए बेहद प्रसिद्ध है। यहाँ पर छोटी छोटी गुफाएं हैं, जिसमें एक गुफा में चार फीट का प्राकृतिक शिवलिंग है। इस गुफा में जाने के लिए आपको संकरी गुफाओं से गुजरना होता है, जो कि अपने आप में एक रोमांचक भर देता है। यहाँ पर आप स्वयं को प्रकृति के बेहद नजदीक पा सकते हैं। साथ ही बाबा के दर्शन करके jammu kashmir की वादियों का आनंद ले सकते हैं। शुक्रिया दोस्तों हमारे साथ रहने के लिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन दबाएं और वीडियो को लाइक करें। आपकी सपोर्ट हमारी ऊर्जा है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। धन्यवाद।